आपके लिए लाया हूँ ICSE class 8 से chapter number 6 reflection of light के न्यूमेरिकल पार्ट। इससे प्रीवियस वन वीडियोस में मैंने आपको पूरा चैप्टर एक्सप्लेन कर दिया है। आज मैं इसका न्यूमेरिकल पार्ट सॉल्व करने जा रहा हूँ। चलिए हम देख लेते हैं फिर यहाँ से क्वेश्चन नंबर जो कि इसका 6 है, ये क्या कह रहा है। क्वेश्चन को पहले ध्यान से पढ़ लीजिए। The speed of light, किसी मीडियम में स्पीड ऑफ लाइट दे रखी है 1.8 into ten to the power eight metre per second, ठीक है। कोई ट्रांसपेरेंट मीडियम है उसमें, ट्रांसपेरेंट मीडियम है उसमें स्पीड ऑफ लाइट दे रखी है 1.8 into ten to the power eight metre per second और उसका हमें रिफ्लेक्टिव इंडेक्स फाइंड आउट करना उस मीडियम का, ठीक हो गया। तो एक चीज़ याद रखिए, तो सबसे पहले इसमें आपको याद रखना पड़ेगा कि speed of light in vacuum कितना होता है। Speed of light in vacuum होता है 3 into ten to the power eight metre per second. ये, ये होती है वैक्यूम में। ये किस में होती है? वैक्यूम में होती है, ठीक है। वैक्यूम में स्पीड ऑफ लाइट कितनी है? इतनी है। समझ में आई बात? तो हमें क्या निकालना है? रिफ्रैक्टिव इंडेक्स निकालना है। रिफ्रैक्टिव इंडेक्स निकालने के लिए आ, हमें सबसे पहले फॉर्मूला देखना पड़ेगा speed of light in vacuum, यानी कि फर्स्ट मीडियम वैक्यूम ही होता है, ठीक है। यहाँ आएगा speed of light in vacuum और स्पीड ऑफ लाइट जिसमें आपको दिया है। देखिए इन तीन चीज़ों में से कोई दो चीज़ें आपको दी होंगी, या तो रिफ्लेक्टिव इंडेक्स दिया होगा या स्पीड ऑफ लाइट निकालनी होगी, यानी कि ये आपको तो ये तो हमेशा इतनी ही रहती है, ठीक है, वैक्यूम में, या ये दिया होगा या ये दिया होगा, ये आपको फाइंड आउट करना होगा, ठीक है, या इन दोनों की वैल्यूज दी होगी या रिफ्रैक्टिव इंडेक्स आपने निकालना है। तो चलिए फिर speed of light in second medium कितना दिया है हमें देख लेते हैं। Speed of light in second medium, second यानी कि नीचे वाला जो है वो दे रखा है आपको 1.8 into ten to the power ten to the power eight metre per second. तो फॉर्मूला लगा देते हैं फिर रिफ्रैक्टिव इंडेक्स, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स को दिखाते हैं म्यू से, ठीक है। अब फॉर्मूला रखिए speed of light in vacuum, तो 3 into ten to the power eight metre per second, क्योंकि वैक्यूम है ऊपर, ठीक है, upon 1.8 into ten to the power eight metre per second. Metre per second से मीटर पर सेकंड किया, क्योंकि रिफ्रैक्टिव इंडेक्स क्या होता है, एक रेशियो होता है, तो इसकी कोई ऐसा यूनिट नहीं होती। टेन टू the power eight से टेन टू the power eight भी चले गया, तो कितना बचा, 3 इंटू वन पॉइंट एट। अब यहाँ से पॉइंट हटाइए और यहाँ क्या बढ़ा दीजिए, जीरो बढ़ा दीजिए, तो आपको मिलेगा थ्री थर्टी अपॉन एटीन। अगर आप इसको सॉल्व करेंगे तो ये आएगा आपके पास 1.666 अराउंड ऐसा आता है कुछ, ठीक है। तो ये वैल्यू 5 से ग्रेटर है तो इसमें क्या कर दीजिए, 1 प्लस कर दीजिए, तो 1 पॉइंट कितना आ जाएगा, 67। तो ये इसका आंसर है। चलिए फिर नेक्स्ट देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन भी ऐसे ही है, देखिए स्पीड ऑफ लाइट, ठीक है, ये दे रखा है, ठीक हो गया। कैलकुलेट रिफ्रैक्टिव इंडेक्स, ठीक है, लेकिन यहाँ पे थोड़ा सा चेंज करेगा। यहाँ पे दो दे रखी है ten to the power five kilometre per second दी है, तो इसको मीटर पर सेकंड में चेंज करना पड़ेगा। इसको किसमें चेंज करना पड़ेगा, मीटर पर सेकंड में। तो सेकंड मीडियम में स्पीड ऑफ लाइट कितनी दी है, चलिए मैं यहाँ पे लिख लेता हूँ। ये आपको दे रखी है two point zero four into ten to the power five kilometre, kilometre per second. तो इसको मैं मीटर पर सेकेंड में चेंज कर रहा हूँ। तो वन किलोमीटर में कितने मीटर्स होते हैं, थाउजेंड मीटर होते हैं। तो थाउजेंड ये क्या हो जाएगा, मीटर। वन किलोमीटर में थाउजेंड मीटर होते हैं। ये पर सेकेंड ऐसे ही आया, तो ये कितना हो गया, zero point four into ten to the power five into thousand. तो ये कितना आ जाएगा, zero point two point zero four into, देखिए ये तीन हो गए, ये फाइव है, तो ten to the power five into ten to the power three metre per second. तो ये कितना हो गया, two point zero four ten to the power into कितना हो गया, ten to the power eight metre per second. तो ये आ गया आपका सेकंड मीडियम का। फर्स्ट मीडियम की तो स्पीड ऑफ लाइट आपको मालूम ही है। फर्स्ट मीडियम का कितना होता है, three into ten to the power eight metre per second. तो लगाइए फिर फॉर्मूला। फॉर्मूला क्या होता है आपके पास, refractive index mu equals to three into ten to the power eight metre per second upon two point zero four into ten to the power eight metre per second. ये इससे चले गया तो कितना हो गया, थ्री अपॉन कितना हो गया, zero point, two point zero four हो गया। यहाँ से पॉइंट हटाइए और दो जीरो ऊपर बढ़ा दीजिए, ये हो गया आपके पास टू जीरो फोर। अगर आप इसको डिवाइड करेंगे तो आपको आंसर अराउंड मिलेगा इसका, वही मिलेगा one point four six six कुछ मिलेगा, या फाइव सिक्स कुछ मिलेगा, ये वन पॉइंट फोर सिक्स के आसपास मिलेगा, ठीक है। ये इसका आंसर है, फोर सिक्स सिक्स मिलेगा। तो ये सिक्स से ग्रेटर होगा तो इसमें क्या मिल, आपका हो जाएगा सेवन हो जाएगा। तो आंसर आ रहा होगा इसका वन पॉइंट फोर सेवन। तो आप फोर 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 सिक्स भी लिखें तो चल जाएगा, कोई नो प्रॉब्लम, ठीक है। चलिए फिर आज का लास्ट क्वेश्चन देखते हैं। इसका लास्ट क्वेश्चन आप करेंगे। आपको रिफ्रैक्टिव इंडेक्स दिया हुआ है, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स कितना दिया है, वन पॉइंट फोर फोर दिया है। आपको क्या करना है, find out the speed of light in kerosene. आपको केरोसिन में स्पीड ऑफ लाइट निकालना है। रिफ्रैक्टिव इंडेक्स आपको दिया हुआ है, ठीक है। आपको क्या निकालना है, speed of light in kerosene निकालना है। तो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स यानी कि म्यू दे रखा है। मैंने अभी आपको पहले ही बताया था कि दो चीज़ों में, तीन चीज़ों में से कोई दो चीज़ें दी होंगी। तो म्यू इक्वल्स टू फॉर्मूला वही रहेगा सेम जो लिखा है, मैं डायरेक्ट क्वेश्चन को सॉल्व कर रहा हूँ। तो म्यू आपको दे रखा है, कितना दे रखा है, वन पॉइंट फोर फोर। तो स्पीड ऑफ लाइट यानी कि सी, सी से दिखाते हैं इसे, ठीक है। अ, तो, सी इक्वल्स टू कितना है, three into ten to the power eight metre per second, ठीक हो गया। तो म्यू इक्वल्स टू लगाइए speed of light in first medium यानी कि three into ten to the power eight metre per second, और सेकंड मीडियम का आपने निकालना है, इसको एक्स मान लीजिए। ये आपको कितना दे रखा है, वन पॉइंट फोर फोर दे रखा है, ठीक है। इक्वल्स टू कितना हो गया, three into ten to the power ten to the power eight metre per second. तो इस एक्स को यहाँ क्रॉस मल्टीप्लाई कर दीजिए, तो आपके पास कितना हो जाएगा, x equals to three into ten to the power ten to the power eight metre per second upon one point four four, यही तो है, वन पॉइंट फोर फोर है, तो ठीक हो गया। अगर आप इसको सॉल्व करेंगे तो ये आ जाएगा, इस थ्री दो जीरो ऊपर बढ़ा दीजिए, ये हो गया one four four into ten to the power eight metre per second. तो अगर आप इसको कट करेंगे तो ये आ जाएगा आपका two point zero eight into ten to the power eight metre per second. Divide करना तो सबको आता ही होगा, ठीक है। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो please like, subscribe and share my channel. Thank you.